ध्युबग दियुक्शन कन walks ? तो आप देख पारे होंगे, यह जो PCB है वो महारा induction cup top की PCB है तू दिखी एहाँ परầy है इसमें दिखी यहाँ पर 22 ओम की resistance यहाँ दिखी है जो SMPS की resistance है इसको भी चेंज करने के बाद कोई बार एसा होता है जो अमारा बजर की साउंड नहीं हो रहा है तो दिखिए यहाँ पर इस तरह की जो प्रब्लेम है अब मतलब रिपेर करते-करते आप फरिशान हो गए तो किस कारण से यही बहुत ही ज्यादा इंपोर्डेंट जो वीडियो है आज का वजो तो आप वीडियों बने रहे हैं मैं आप लुको के एक चीज़ बता हो देखिए यहाँ पर आप जो भी इंडक्शन कुप्ट रिप्यार करने के लिए आपके पास कस्टोमा लेका था जो इंडक्शन कुप्ट अब डेड तो आप यहाँ पर जो मतलब सारे चीज़ा प्रिप्यार कर लिया इसके बाद आपका जो बाजर की साउंड मतलब इंडक्शन अबारा जो ओन नहीं हो कि इसमें जो में जो हमारा कॉंपोनेंट है वह हमारा माइक्रो कॉंट्रल आइसी है यह जो आइसी हुआ हराब होगा त तो देखिए आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सिंपूल एक टोफिक की मतलब से इस माइक्रो कॉंट्रल आइसी को कैसे हम चेक करें इस वीडियो में मैं आप लोगों को पेट्टिकली दिखाऊंगा आपके सामने तो दिखिए यहाँ पर तो यहाँ पर देख पा रहू करने के लिए पहले देखिए हम यहाँ पर दूर की टुक्रे लेंगे लिए तो दिखिए हम इसमें जो हमारा माइक्रो कॉंटर आइसी को चेक करने के लिए हमारे को यहाँ पर जरूरत होगा जो हमारा देखिए आपके पास किसी भी चीज़ की यहाँ पर में मुबाल चरद तो आपको करने के लिए हमको फाइब बोल्ट की अबस्यक्ता होगा इसी चाहर्दर की मतलब इसको चेक करने के लिए हमें पहले मतलब नेगेटिव चाहिए और दूसरा जो हमारा फाइब बॉल्ट प्लास चाहिए तुछ यहाप पहले उन गेटीव में हम देकि यहापर एक क हाला है नगेटिव और छाहरी दान ढूसर दतने हं जोлы्टिव में निगेटिव से कभन मतलब होता है कि यहां पर मैंने निगेटिव में सोल्डिंग कर दिया अब दिखिए यहां पर जो हमारा जो निगेटिव में लगाऊंगा तो जो फाइब बोल्ट एडेप्टर की जो निगेटिव है इसको में यहां पर लगा जाता हूं आप दिखिए यहां पर आपको यहां पर दिखिए आपको यहां पर जो इसको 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 अच्छे से आपको एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नाद दोस अगारा मतलब गयारा नंबर पीन में अमारा जो प्लास प्लास होना चाहिए इसके बाद आपका जो माइक्रोंटर आइसी है वह हमारा ओन मतलब सही होगा तो हमारा बाजर की साउंड आना चाहिए तो मैं आप लोगो को यहां पर साइड में राक लिए आप देखिए आप सुन सकते यहां पर तो मैं 11 नंबर पीन में देखिए ने इसके जो हमारा आप रिक्रोंटर की साउंड आप देखिए इसके में आप लोगो को तो देखिए कि आप कि यहां पर आपने देखा कैसे आप कि माइक्रोंटर आइसी कूप बिल्कूल असानी से चेक कर सकते हैं तो आपको पहले इंडेक्शन कुप्टर रिपियर करने के टाइम पहले आपको माइक्रोंटर आइसी कूप चेक करना इसके बाद आप मतलब लगाने के बाद इसे मतलब इंडेक्शन नहीं हो रहा तो पहले आपको माइक्रोंटर आइसी कूप चेक कर लेना तो आप बिलक्व आसँसे माइक्रोंटर आइसी कूप चेक कता है तो हमारा वीडियो से आपको कुछ सिखने के लेकि मिलजा तो हमारा चैनल को सब्साइब टिजीए और हमारा वैटियो को लाइक किजीए और और भी हमारा जो वाईलोग और अवारा काम करते हिए, लो उते मतलब आच्छे जानकाई मिलेगा तो लिए आज के लेज मिलके आने वले वीडियो के साथ